नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों का स्वागत है bankpur में। मैं हूं मनीष गुप्ता, एक बार फिर से आप सभी लोग का तहे दिल से स्वागत है। आप सभी लोगों से अनुरोध है कि आप सेशन में आ जाइए, फिर हम लोग क्लास शुरू करने में थोड़ा सा इजी हो जाएगा। फटाफट से सेशन में आ जाइए सभी लोग और शुरुआत करते हैं आज के सेशन से। शानदार तरीके से हम लोग शुरू करेंगे। चलो तो शुरू करें, ऑल थिंग इज ओके, शुरुआत करते हैं। चलो तो सबसे पहले आप सभी लोग इस जान लीजिए, आज हम लोगों ने एक वीडियो बनाया है कि how to prepare GA, यानी कि जीए में हम लोग कैसे तैयारी करें और साथ-साथ में उसको स्कोर, यानी कि 40 में से एटलीस्ट 30 नंबर तो आ जाए इतने समय में कैसे हम लोग स्कोर करेंगे। तो इसके लिए बहुत ही शानदार वीडियो बनाया गया है, आप सभी लोग उसको जाके देखिएगा जरूर। अब जरा आज सुन लीजिएगा, जो बच्चे बैंक, ibps po और क्लर्क की तैयारी करना चाहते हैं वो सभी की सभी आ, क्या कहते हैं, अगर आप लोगों ने एग्जामपुर के एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो एग्जामपुर के एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा, प्ले स्टोर पे जाके इंस्टॉल कीजिएगा। जैसे ही इंस्टॉल करेंगे तो आपको कोर्सेज अवेलेबल मिल जाएगा और वहां पे आप बैंक 50 कोड लगा सकते हो। कौन सा कोड लगा सकते हो? बैंक 50 कोड लगा सकते हो, जिससे कि नौ सौ निन्यानवे रुपए में सारी चीजें आपको अवेलेबल हो जाएंगी। ठीक है, 30 दिन का क्रैश कोर्स है। तो चलो शुरुआत करें। सभी लोग रेडी हो? सभी लोग रेडी हो ना? सभी लोग सेशन को एक बार शेयर कर दो बच्चे, सभी लोग सेशन को एक बार शेयर कर दीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। हालांकि रोज ही मैं कहता हूं कि इंपॉर्टेंट सेशन हो रहा है तो इंपॉर्टेंट तो है ही, एग्जामिनेशन होने वाली है तो इंपॉर्टेंट तो होगा ही। ठीक है, तो चलो सारी चीजें ओके दिख रही हैं, शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे आ रहा है कि इनमें से कौन बैडमिंटन से जुड़ा हुआ टूर्नामेंट नहीं है। यानी कि देखो एग्जाम में कुछ इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि खेल से संबंधित, स्टैटिक जीके से संबंधित क्वेश्चन ये पूछे जा सकते हैं कि इनमें से कौन बैडमिंटन से जुड़ा हुआ टूर्नामेंट नहीं है। ठीक है, Sofia cup, Narang cup, Diwan cup, Amriti Diwan cup या फिर मुरुगप्पा गोल्ड कप। तो अगर ध्यान से देखें, हम लोगों ने कल ही परसों के सेशन में आप लोगों को ट्रॉफी से रिलेटेड क्वेश्चन कराए हुए थे क्वेश्चन और पूरा का पूरा आपको चार्ट भी दिया था, लेकिन आप सभी लोग थोड़ा सा आ, बहुत ज़्यादा बिजी हो जाते हैं, इसलिए शायद आप पढ़ नहीं पा रहे होंगे। तो Sofia cup, Narang cup, Diwan cup और अमृत दीवान कप, ये सभी के सभी बैडमिंटन से संबंधित है। किससे संबंधित है? बैडमिंटन से संबंधित है। ठीक है, अब जरा ध्यान से देखिएगा बैडमिंटन के बारे में, तो B W F, B W F जो कि बैडमिंटन, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मलेशिया में है, मलेशिया में। और इसके जो चेयरपर्सन है जिनका नाम है पॉल एरिक, पॉल एरिक लार्सन, ठीक है, ये नाम है, जो कि मलेशिया के कुआलालंपुर में इसका हेडक्वार्टर है, कुआलालंपुर में हेडक्वार्टर है। ये छोटी छोटी चीजें हैं, इसको याद कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि कौन सा टूर्नामेंट एसोसिएटेड नहीं है बैडमिंटन से, तो मुरुगप्पा गोल्ड कप जो है ये एसोसिएटेड बिल्कुल भी नहीं है। क्लियर है, एसोसिएटेड नहीं है। अब जरा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे अगर हम लोग बैडमिंटन की बात करें, सोफिया नारंग दीवान और अमृत दीवान, ये सभी के सभी बैडमिंटन से संबंधित हैं। हॉकी से संबंधित Murugappa gold cup, Nehru cup, Sindhi cup, Wellington cup और साथ साथ में सुल्तान अजलान शाह कप। इस वक्त शुरुआत हो चुकी है सुल्तान अजलान शाह कप की, सुल्तान अजलान शाह कप की शुरुआत हो चुकी है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। अब आते हैं टेनिस के बारे में। एग्जाम में टेनिस के बारे में इससे संबंधित क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे, जरूर पूछे जाएंगे, जरूर पूछे जाएंगे। सभी बच्चे सिर्फ इस चीज को लेकर याद करते हैं कि क्रिकेट से संबंधित क्वेश्चन आएंगे, जबकि क्वेश्चन आपके टेनिस से संबंधित क्वेश्चन, लॉन टेनिस से संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखो टेनिस, अगर लॉन टेनिस की बात करें तो प्रमुखतः चार जो गेम है ये बहुत प्रमुख और बहुत इंपॉर्टेंट गेम है। तो पहला तो आता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, दूसरा आता है फ्रेंच ओपन, तीसरा आता है विंबलडन ओपन और चौथा आता है यूएस ओपन, ठीक है। तो ये चार गेम है और अलग-अलग पट्टियों पर अलग-अलग आ, क्या कहते हैं प्ले पे, हार्ड कोर्ट पे खेले जाते हैं। जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन जो होते हैं वो हार्ड कोर्ट यानी कि सीमेंटेड का कोर्ट होता है उस पर खेले जाते हैं। जो फ्रेंच ओपन होता है मिट्टी का कोर्ट होता है उस पर खेले जाते हैं। विंबलडन जो होता है नेचुरल ग्रास यानी कि घास पर खेले जाते हैं और यूएस ओपन जो कि सीमेंटेड कोर्ट होता है वो उस पर खेले जाते हैं। तो इस तरीके से भी परीक्षा में क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब जो टेनिस ग्रैंड स्लैम के जो शेड्यूल्ड हैं वो जरा ध्यान से देखिएगा कि वो कैसे हैं। अब तक में सबसे ज्यादा अगर ग्रैंड स्लैम पुरुषों में जो खिताब जीता गया है वो एक नाम आता है रफाल नडाल का और साथ साथ में नोवाक जोकोविच का। अगर ग्रैंड स्लैम की बात करें तो ग्रैंड स्लैम सबसे ज्यादा रफाल नडाल जीते हैं, रफाल नडाल जीते हैं, ठीक है। और ओवरऑल अगर देखा जाए, ओवरऑल टेनिस टूर्नामेंट का खिताब देखा जाए तो नोवाक जोकोविच सबसे ज्यादा खिताब जीते हैं। अब बात आती है ऑस्ट्रेलियन ओपन की। ये हुआ था 17 जनवरी 2022 से 30 जनवरी 2022 के बीच में, ठीक है।
फ्रेंच ओपन ग्रैंड स्लैम जो कि क्ले पर खेला जाता है, मिट्टी पर खेला जाता है, और ये 22 मई से 2022 से 5 जून 2022 के बीच में खेले गए थे। विंबलडन जो कि ग्रैंड स्लैम है और ये घास पर खेले गए 27 जून से लेके 10 जुलाई के बीच में। अब जो यूएस ओपन हो रहा है ये टेंटेटिव है, हालांकि ये गेम शुरू हो चुका है, आज से ही शुरू हो चुका है, लेकिन वो प्रैक्टिस सेट चल रही है। तो इसका जो टेंटेटिव है वो 29 अगस्त है और अगस्त सितंबर के फर्स्ट वीक तक ये गेम समापन हो जाएगा। तो अब आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या याद करना है, आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये याद करना है कि जो टेनिस ग्रैंड स्लैम के जो खास विजेता रहे हैं उनका पूरा चार्ट बना के दिया गया है और ये आपके एग्जाम के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, जरा ध्यान से देखिएगा। ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब किसने जीता है? रफाल नडाल ने जीता है, रफाल नडाल ने जीता है, ठीक है। और Ashleigh Barty, Ashleigh Barty women single Australian Open 2022 का खिताब जीती थी। फिर उसके बाद इन्होंने संन्यास ले लिया, इन्होंने संन्यास ले लिया, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एशले बार्टी ने का जो लास्ट ग्रैंड स्लैम था वो कौन सा था? तो एशले बार्टी का जो लास्ट ग्रैंड स्लैम था ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 था, उसके बाद इन्होंने संन्यास ले लिया। फ्रेंच ओपन की बात करें तो रफाल नडाल स्पेन के खिलाड़ी हैं और ईगा स्वेतेक, ईगा स्वेतेक जो कि पोलैंड की खिलाड़ी हैं, इन्होंने ये खिताब जीता। ठीक इसी तरीके से अगर हम लोग विंबलडन की बात करें तो विंबलडन नोवाक जोकोविच ये खिताब जीता है जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं, और एलेना रिबाकिना कजाकिस्तान की पहली कजाकिस्तान की महिला टेनिस खिलाड़ी जिन्होंने जो कि इतना बड़ा ग्रैंड स्लैम खिताब जीता, और ये ग्रैंड स्लैम खिताब विंबलडन का था। यूएस ओपन अभी होना बाकी है और मोस्ट प्रोबेबली देख लीजिए कि कौन-कौन क्या-क्या खिताब जीत सकता है। तो इसमें से ये लिस्ट छाप के जाइएगा, ये अपने दिमाग में बैठा के जाइएगा, इसमें से एक आध क्वेश्चन तो फंस ही सकता है। अगर स्पोर्ट्स से क्वेश्चन आ रहा है, उस पर टेनिस से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है तो यहीं से आएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। आंध्र प्रदेश में तातीपुड़ी जलाशय परियोजना इनमें से किस नदी पर स्थित है? गोदावरी नदी, कावेरी नदी, गोस्थनी नदी, कृष्णा नदी या पेन्नार नदी। अब आप लोग के पास समस्या ये आ जाती है कि सर कितना याद करेंगे, तो कितना याद नहीं करना है, आपको बस लिमिटेड चीजें याद करनी है और जल्दी से जल्दी रिकैप करना है। मैं हमेशा से बोलता आया था कि प्री का इंतजार मत कीजिए, प्री का इंतजार मत कीजिए। अभी भी कुछ बच्चे सिर्फ प्री के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं कि जब प्री का रिजल्ट आएगा और हम वेट करेंगे तब तक बहुत लेट हो जाएगा। तो अभी भी आपके पास समय है, तीस दिन का हार्डली आपके पास समय है, तीस दिन में आप खेला कर सकते हैं, इतना विश्वास रखिएगा। अगर आप लोग का प्री कॉन्फिडेंट है तो मेंस के लिए अभी से तैयारी जुट जाइए। अब यहाँ से अब समय नहीं रह गया है कि हम प्री के रिजल्ट का इंतजार करेंगे फिर उसके बाद खेला शुरू करेंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? गोस्थनी हो जाएगा। वेरी गुड। तो गोस्थनी नदी जो कि तातीपुड़ी जलाशय परियोजना पर बना हुआ है। कुछ ये क्या है, ये कहाँ पे बेटा? ये आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश में। तो आंध्र प्रदेश के जो कुछ प्रमुख डैम हैं उनके बारे में देख लीजिएगा, कुछ ट्रिक्स है उनको याद कर लीजिए, शायद आपके काम आ जाए एग्जाम के लिए। श्री कृष्णा ने बलराम और प्रकाश को कंदमूल खाने को कहा। ठीक है, अभी अभी जन्माष्टमी निकली है, तेईस अगस्त, दो चार दिन पहले ही जन्माष्टमी निकली है। तो श्री कृष्णा ने बलराम और प्रकाश को कंदमूल खाने को कहा, सिंपल सा है। तो कृष्णा नदी ये तो सभी एक ही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, कोई बदलाव नहीं है। कृष्णा नदी पर कौन कौन से डैम बसे हैं? श्री साइलम, श्री साइलम, श्री साइलम। तो श्री साइलम यानी कि श्री कृष्णा हो गए यहां से, तो श्री तो श्री साइलम इससे याद कर सकते हो, ठीक है। कंदालेरू डैम, कंदालेरू डैम, तो कंदालेरू डैम कहां से निकालोगे? कंदालेरू डैम, तो कंदालेरू डैम यानी कि कंदमूल हो गया, कंदमूल खाने के लिए कहा जा रहा है, भगवान कृष्ण खुद कह रहे हैं बलराम जी को। अब ब्रह्म सागर डैम, ब्रह्म सागर डैम, ब्रह्म सागर से प्रोनाउंसिएशन क्या निकल कर आ रहा है? बलराम निकल कर आ रहा है, आ रहा है बलराम या ब्रह्म सागर या ब्रह्म सागर। तो ब्रह्म सागर डैम कृष्णा नदी पर कहां पे? आंध्र प्रदेश में। अब ये कृष्णा ही नदी पर प्रकाशम बैरेज है या रिजर्वर है, तो ये प्रकाश को कंदमूल खाने को कहा। तो ये चीज तो याद हो गई आपको कि कृष्णा नदी है, उस पर चार डैम है, कंदालेरू डैम, श्रीशैलम डैम, ब्रह्मन डैम और प्रकाशम बैरेज डैम। अब अगला देखिएगा जरा, Jai was playing polo in Rameswaram near banks of Godavari. ये भी एक ट्रिक है। ये गोदावरी नदी है, आंध्र प्रदेश में बहती है गोदावरी नदी, ठीक। अब गोदावरी नदी पर कौन कौन से डैम है, आपको पूरा का पूरा कैटेगराइज कर दिया गया है। जरा देखो कितना अच्छा कंटेंट दिया गया है आपको। नदी अलग दे दी गई है, नदी पर एक डैम, बस आपको नदियों के ऊपर डैम याद करने। अब गोदावरी नदी जरा देखो, गोदावरी नदी यहां पे देखो, यहां पे कह रहा है Jai was playing, Jai was playing Rameswaram near bank of Godavari. तो अब ये रामेश्वरम या गोदावरी कहां से निकल आ रहा है? तो रामेश्वरम का प्रोनाउंसिएशन निकल रहा है, दोलेश्वरम, दोलेश्वरम, तो दोलेश्वरम जो है बैरेज या रिजर्वर या डैम गोदावरी नदी पर है, ठीक है। पोलावरम, पोलावरम, तो पोलावरम का प्ले से निकल आ रहा है पोलावरम, और जलपुट डैम, जलपुट डैम गोदावरी नदी से निकल आ रहा है। तो ये आपका क्या हो गया, ये सभी के सभी जल, डैम पे हो गया। अब जरा देखो यहाँ पे अलग अलग आ रहा है, पन्ना नदी पर सोमासीलम डैम, पन्ना नदी पर मिलवेलर डैम, गोस्थनी नदी पर तातीपुड़ी रिजर्वर या बांध। तो ये इतनी चीजें आंध्र प्रदेश की हैं, आंध्र प्रदेश की हैं। सर क्लियर शो नहीं हो रहा है, एक मिनट आकाश, इसकी सेटिंग सही कर दूं, सही नहीं हो रहा है, क्लियर नहीं आ बेटा, कैमरे में दिक्कत है, ये ऐसे ही आएगा, क्लियर शो नहीं होगा, कैमरे में दिक्कत है, कैमरे में दिक्कत है बेटा, तो ये ऐसे ही आएगा फिलहाल तो, ठीक है। चलो देखते हैं आगे, देखते हैं आगे क्या कह रहा है। इनमें से कौन से गुजरात के वर्तमान राज्यपाल हैं? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, अब उम्मीद तो है कि सभी लोग बता लेंगे। क्या हो जाएगा, चलिए आंसर बताइएगा, क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी आंसर बताइएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है भाई। ओ मेरे भाइयों, भाई और बहनों, अरे बता दो, एक तो तुम लोग इतनी कम संख्या में आते हो, उसके बाद भी राज्यपाल के नाम ना बता पाओ तो सही बात नहीं है। तो गुजरात के गवर्नर कौन है बेटा? आचार्य देव व्रत हैं, आचार्य देव व्रत हैं। किसके? गुजरात के, ठीक है, गुजरात के। और बंडारू दत्तात्रेय हरियाणा के, कहाँ के? हरियाणा के राज्यपाल हैं। रमेश बैस झारखंड के हैं, झारखंड के हैं। दूसरा फगू चौहान बिहार के हैं, जिया हो बिहार के लाला बिहार, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? आचार्य देवव्रत हो जाएगा। चलिए आंसर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा देखिएगा भाई, देख लो आप लोग, एक सितंबर से क्लासेस शुरू हो रही हैं आईबीपीएस क्लर्क की और ibps po की। इसके लिए आप सभी लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पे बैंक 50 कोड लगा सकते हो और ये बैंक 50 कोड लगाते ही साथ 99 में अवेलेबल हो जाएगा, 999 में अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। चलिए जरा देखिएगा, धुबरम ताप विद्युत संयंत्र भारत की निम्नलिखित किस राज्य में स्थित है? धुबरम ताप असम, गुजरात, बिहार, वेस्ट बंगाल या इनमें से कोई नहीं। देखो धुबरम जो कि आपका थर्मल पावर प्लांट होता है, ठीक है, ये बिजली परियोजना से रिलेटेड होते हैं। अब ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये धुबरम जो धुबरम थर्मल प्लांट है, ये ताप विद्युत संयंत्र भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है बेटा। अगर हम लोग बिहार की बात करें या किसी अन्य राज्य की बात करें तो जैसे कि Barh super thermal power station आपका बिहार में है, Kahalgaon super thermal power Bihar में है, आपके Nabinagar super thermal power Bihar में है, पश्चिम बंगाल में मेजिया, ये इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो मेजिया थर्मल पावर प्लांट पश्चिम बंगाल में। मौलिंग नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? मौलिंग नेशनल पार्क आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, केरला, कर्नाटका या इनमें से कोई नहीं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। मौलिंग नेशनल पार्क, ठीक है, मौलिंग नेशनल पार्क और नामदफा नेशनल पार्क आप सभी लोग को बताए थे, मौलिंग नेशनल पार्क और Namdapha national park, Mouling national park और नामदफा, नामदफा, हर रोग दफा, नामदफा, ठीक है, पेस्ट आता है ना एक पेट सफा हर रोग दफा, तो ये नामदफा मौलिंग नेशनल पार्क, ये दोनों अरुणाचल प्रदेश के क्या हैं, दोनों राष्ट्रीय उद्यान हैं। चलिए आंसर बताइएगा बेटा। आ, क, माही बेटा यहाँ पे ना थोड़ा सा कैमरे का इशू है, यहाँ पे ब्राइटनेस कम नहीं हो सकती, ब्राइटनेस कम नहीं हो सकती, ठीक है, कैमरे का इशू है। या हम लोग एक काम कर सकते हैं, ये खत्म कर सकते हैं शायद, अब कुछ और क्लियर दिखें। चलिए अब देखते हैं, ये दूसरा 1972 में बनाया गया एक नेशनल पार्क था, और उसके बाद जो कि दिहांग दिबांग बायोस्फीयर रिजर्व इसी स्टेट पे है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में। The headquarter of BRICS are situated, BRICS की बात की जा रही है Brazil, Russia, India, China, South Africa, पांच देश से मिलकर ब्रिक्स बनाया गया और इससे संबंधित एक न्यू डेवलपमेंट बैंक बनाया गया। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि ब्रिक्स का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? Shanghai, China, Beijing, New Delhi, Bombay या उपयुक्त में से कोई नहीं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अटपटा सा भी लग सकता होगा आप लोगों को, क्योंकि यहाँ पे ब्रिक्स बैंक पूछता तो थोड़ा सा कंप्लीट हो जाता, या एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक पूछता तो शायद कंप्लीट हो जाता। हालांकि ब्रिक्स की भी बात करें तो ब्रिक्स का हेडक्वार्टर आपका शंघाई में है, ठीक है, कहाँ पे है? शंघाई में। न्यू डेवलपमेंट बैंक के नाम से भी जाना जाता है ब्रिक्स जो फंड कर रहा है। इसमें बाकी नौ देश हैं टोटल जो मेंबर हैं। अगर ब्रिक्स की बात करें तो पांच देश हैं इसमें, और अगर न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करें तो इसमें नौ देश जुड़े हुए हैं, जिसमें कि यूएई, बांग्लादेश जैसे देश भी इनमें यहाँ पे इनको इंक्लूड किया गया है। अब बात करते हैं शंघाई की। शंघाई में इसका हेडक्वार्टर है। न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करें तो न्यू डेवलपमेंट बैंक की मार्कोस प्रादो त्राजा है, मार्कोस प्रादो त्राजा, मार्कोस प्रादो त्राजा ये क्या है? ये इसकी चेयरपर्सन है। अब देखते हैं यहाँ पे बीजिंग की बात करते हैं तो बीजिंग में किस चीज का हेडक्वार्टर है? एआईआईबी का हेडक्वार्टर है, यानी कि Asian infrastructures, Asian infrastructures investment bank, infrastructures investment bank, investment bank, ठीक है, इन्वेस्टमेंट बैंक। ये क्या है? एआईआईबी का हेडक्वार्टर आपका बीजिंग में है और इसके जो चेयरपर्सन है, कल मैंने आप सभी लोग को बताया था, जिन लीकन है। कौन है? जिन लीकन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र बाल कोष का मुख्यालय कहां पर है? देखिए कल बच्चों को कितना याद हुआ होगा, आंसर बताइएगा। The headquarter of the United Nations Children's Fund. कल आप सभी लोग को क्लासेस ली गई थी हेडक्वार्टर्स की, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की। अब बच्चे आप सभी लोग आंसर बताइएगा, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष का मुख्यालय कहां पर है? यूनिसेफ कह सकते हो, ठीक है, यूनाइटेड नेशंस जिसको हम लोग यूनिसेफ भी कहते हैं। चलिए आंसर बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा न्यूयॉर्क। कहां पे हो जाएगा? न्यूयॉर्क में हो जाएगा, न्यूयॉर्क में हो जाएगा, लंदन नहीं बेटा, न्यूयॉर्क में हो जाएगा, ठीक है। कैथरीन रसेल, कैथरीन रसेल इसकी प्रेसिडेंट है, इसकी प्रेसिडेंट है, ठीक है माही। और पेरिस की अगर बात करें तो बेटा पेरिस में आ, क्या हो जाएगा? यूनेस्को का हेडक्वार्टर है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर है। और अगर देखा जाए तो इसके आद्रे अजाली, आद्रे अजली इसकी प्रेसिडेंट है, आद्रे अजली इसकी प्रेसिडेंट है। अब जरा ध्यान से देखिएगा, इनमें से कौन सा ऐसा शहर है जो यमुना नदी के तट पर स्थित नहीं है? यमुना नदी के तट पर स्थित नहीं है। नदियों से भी रिलेटेड एक आध तो क्वेश्चन, चूंकि पिछले आ, कुछ समय से क्वेश्चन एक आध तो क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो बहुत ज्यादा आप लोग फोकस सिर्फ और सिर्फ अपने करंट अफेयर्स पर और ज्यादातर आप बैंकिंग फाइनेंशियल अफेयर पर कीजिएगा। कुछ एक आध क्वेश्चन है जब आप करंट अफेयर्स प्रॉपर और डीप में पढ़ते हो तो स्टैटिक जीके भी कवर हो जाता है। तो यहाँ पे यमुना नदी का तट पर मथुरा, इटावा, औरैया, ये सभी के सभी जो है शहर यमुना नदी के किनारे हैं, यमुना नदी के किनारे हैं, यमुना नदी के किनारे। जबकि फतेहगढ़ जो है ये फतेहगढ़ गंगा नदी के किनारे, कहाँ पे है? गंगा नदी के किनारे हैं। और ये सभी के सभी शहर उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं, योगी आदित्यनाथ हैं, ठीक है। ये सभी को मालूम हो जाना चाहिए। और राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल, आनंदीबेन पटेल, बेन पटेल, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से किसे भारत के रेशम शहर के रूप में जाना जाता है? सिल्क सिटी जिसको कहा जाता है। अब आप लोग को सिल्क के नाम से कैडबरीज का सिल्क चॉकलेट याद आ रहा होगा, है ना। खा लीजिएगा एग्जाम के बाद, अपने आप को गिफ्ट जरूर कीजिएगा अच्छे से। तो सिल्क सिटी की बात की जा रही है यहाँ पे, बंगलुरु, भागलपुर, अहमदाबाद, भोपाल या भुवनेश्वर। सिल्क सिटी जहां पे रेशम सबसे ज्यादा बनता है, सिल्क सिटी जिसको कहते हैं, वो कौन सा शहर है? तो अगर हम लोग देखें तो भागलपुर को कहते हैं हम लोग रेशम का शहर, रेशम सा शहर, रेशम का शहर, ठीक है, रेशमी शहर कह सकते हैं, जहां पे रेशम बहुत ज्यादा बनता है। बैंगलोर को क्या कह सकते हैं? इलेक्ट्रॉनिक सिटी कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक सिटी कहते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक सिटी कहते हैं, या सिलिकॉन वैली सिटी भी कहते हैं, सिलिकॉन वैली सिटी भी बैंगलोर को कहते हैं, ठीक। अब अहमदाबाद को क्या कहते हैं बेटा? देखो अहमदाबाद को बोस्टन ऑफ इंडिया कहते हैं, बोस्टन ऑफ इंडिया या मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कहते हैं। पहले कानपुर को कहा जाता था, पहले कानपुर को कहा जाता था, लेकिन कानपुर ने अपनी हालत खुद खराब कर ली। इतना गंदा शहर अपने आप को बना लिया कानपुर वालों ने कि अब उसका जो खिताब है वो खिताब ही छीन लिया गया। कानपुर को चमड़ों वाला शहर कहते हैं, यानी कि लेदर जो होता है ना, सबसे ज्यादा लेदर से चीजें बनी हुई, लेदर का जूता, लेदर का जैकेट से संबंधित जो है कानपुर में होता है। तो अब जितनी लेदर से संबंधित चीजें बन रही है तो इतनी गंदगी हो गई, तो वहां पे तो अब मैनचेस्टर रहा ही नहीं। हालांकि उद्योग, उद्योग से रिलेटेड भी मैनचेस्टर को देखा जाता है। अब बोस्टन ऑफ इंडिया या मैनचेस्टर ऑफ इंडिया का खिताब अहमदाबाद को दिया गया है। भोपाल को सिटी ऑफ लेक्स कहा गया है, सुरमा भोपाली यानी कि झीलों का शहर है ना। भुवनेश्वर को टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया कहा गया है, ठीक है, टेम्पल सिटी ऑफ इंडिया कहा गया है। और the land of, the land of temples, the land of temples किसको कहा गया है? The land of temples किसको कहा गया है? तमिलनाडु को कहा गया है, तमिलनाडु को कहा गया है। पिंक सिटी किसको कहा गया है? पिंक सिटी जल्दी बताइएगा, पिंक सिटी किसको कहते हैं? गुलाबी शहर, गुलाबी गुलाबी वाला गाना सुना है सुशांत सिंह राजपूत वाला, गाना गाता था पिंक सिटी। तो the land of temples Tamil Nadu, pink city किसको कहते हैं? चलो एक हिंट देते हैं, राजस्थान का एक शहर है उसी को कहते हैं, राजस्थान का एक शहर है उसी को कहते हैं पिंक सिटी। इसी तरीके से the city of temples, city of temples के नाम से एक और शहर जाना जाता है जिसको कहते हैं वाराणसी, बनारस, वाराणसी इस नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है? मेरठ को किस नाम से जाना जाता है? वहां पे बल्ले वल्ले बहुत बनते हैं, बैट वैट बहुत बनता है। मेरठ को बल्लों का शहर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बल्लों का शहर कहा जाता है। ठीक है। आ, कोल्हापुरी चप्पल सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा कोल्हापुरी चप्पल, कोल्हापुरी चप्पल, चप्पलों का जो सबसे ज्यादा चप्पल बनते हैं कहाँ पे बनते हैं? महाराष्ट्र के कोल्हापुर में, महाराष्ट्र के कोल्हापुर में बनते हैं। ठीक है बेटा, कोल्हापुर में बनते हैं। आज ये बोर्ड सही चल ही नहीं रहा है, ना बोर्ड सही चल रहा है ना कैमरा सही चल रहा है। ठीक है, जयपुर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। किसने बताया? जयपुर। हवा महल कहाँ पे है? हवा महल कहाँ पे है? जल्दी जल्दी कमेंट कीजिएगा। हवा महल कहाँ पे है? जयपुर में ही, जयपुर में ही आपकी एलिफेंट मेला होता है, हाथी मेला होता है, हाथी मेला आपके जयपुर में ही होता है। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें याद कर लीजिएगा, छोटी छोटी चीजें जो कि जनरल नॉलेज है आपके लिए। चलिए आंसर बताइएगा। अब अगला क्वेश्चन है, Dram is the official currency of which among the following countries? Dram याद करो, मैंने आपको बहुत अच्छा ट्रिक बताया था, इनमें से किस देश के आधिकारिक मुद्रा है? ड्रैम। अर्मेनिया में मेरा यारा ड्रम बजाया, याद आया? अर्मेनिया में मेरा, अर्मेनिया में मेरा यारा, मेरा यारा, मेरा यारा का मतलब यारावन, यारावन, ठीक है, ये राजधानी है, यारावन राजधानी है। ड्रम बजाया, ड्रम का मतलब ड्रैम जो कि करेंसी है, तो ड्रैम नाम की जो करेंसी है वो अर्मेनिया नाम के देश में यूज की जाती है। बाकी जो है जरा देखिएगा, एंडोरा, एंडोरा जो है करेंसी यूरो यूज की जाती है। अर्मेनिया आप सभी लोगों को पता चल गया, ड्रैम हो गया। बारबाडोस, वहां पे करेंसी यूज की जाती है डॉलर। और बेनिन नाम के देश में फ्रैंक का यूज किया जाता है। ठीक उसी तरीके से ब्रुनोई, ब्रुनोई में डॉलर का उपयोग किया जाता है। ठीक है, किस देश ने भारत के साथ सैन्य अभ्यास उदार शक्ति का आयोजन किया है? Which country conducted military exercise Udar Shakti? हालांकि ये करंट अफेयर्स का सेशन है, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, लेकिन हमने इसको क्या किया है, खींच दिया है किसमें, static gk में।
हमने इसको खींच दिया है स्टैटिक जीके में। अब स्टैटिक जीके के रूप में देखो कैसे कन्वर्ट कर रहे हैं हम इसको, क्योंकि उदार शक्ति हालांकि जो एक देखा जाए कि ये एक्सरसाइज कुछ दिन पहले ही हुआ है और ये किस देश के साथ हुआ है ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। चलिए आंसर बताइएगा, बांग्लादेश, मलेशिया, सिंगापुर, फ्रैंक या श्रीलंका। तो उदार शक्ति जो भारत के साथ एक युद्ध अभ्यास हुआ है जो कि मलेशियन का inter Indian air force, Indian air force, air force और Malaysia force, Malaysia air force, ठीक है, ये इन दोनों ने एक्सरसाइज किया जिसको कहा गया है उदार शक्ति, और ये मलेशिया के साथ हुआ है। कुछ ऐसे युद्ध अभ्यास जो आप लोग को अभी कुछ दिन पहले करवाए गए थे, कुछ ऐसे युद्ध अभ्यास जैसे कि मिलिट्री एक्सरसाइज, भारत और अमेरिका के बीच में एक युद्ध अभ्यास नाम का होता है, युद्ध अभ्यास नाम ही है, ठीक है, और इंडियन आर्मी और यूएस आर्मी के बीच में होता है, ठीक। अब अगर एयरफोर्स की बात करें तो भारत अमेरिका के बीच में एयरफोर्स के बीच में रेड फ्लैग, रेड फ्लैग नाम का क्या होता है, मिलिट्री एक्सरसाइजेज होती हैं। ठीक इसी तरीके से भारत और जापान के बीच में भारत का आर्मी और जापान की आर्मी का जो भिड़ंत होता है इसको हम लोग जीमैक्स कह सकते हैं, जीमैक्स कह सकते हैं, ठीक है। या और अगर नेवी की बात करें तो सहयोग कैजिन कह सकते हैं। यूएसए और जापान के बीच में भारत, यूएसए और जापान तीनों देश जब मिलते हैं और एक्सरसाइज करते हैं, समुद्र में एक्सरसाइज होती है, इसको कहा गया है मालाबार, जो कि अभी हाल ही में एक्सरसाइजेज हुई हैं। और इंडियन नेवी, जापान की नेवी और अमेरिका की नेवी, नौसेना, इन तीनों ने क्या किया है, मालाबार नाम का युद्ध अभ्यास किया है। रशिया के साथ, यानी कि रशिया और भारत के साथ अगर आर्मी जुटती है और ये अभ्यास होता है इंद्र, और एक होता है एयरफोर्स के साथ जिसको कहा जाता है एवीआई, एवीआई इंद्र, एवी इंद्र। तो ये एवी इंद्र जो है ये भारत के एयरफोर्स वायुसेना और रशिया के वायुसेना के साथ युद्ध अभ्यास होता है। ठीक इसी तरीके से चाइना की आर्मी और भारत की आर्मी, ठीक है, ये हैंड इन हैंड ये करती है। फ्रांस के साथ शक्ति वरुण गरुड़, तो शक्ति आर्मी, वरुण नेवी और गरुड़ आपका एयरफोर्स। तो भारत की एयरफोर्स और फ्रांस की एयरफोर्स, तीनों सेनाओं के साथ शक्ति, वरुण और गरुड़ ये अभ्यास होता है। अब जरा देखिएगा ध्यान से, यूके का, यूके के साथ कौन-कौन सा होता है? एक अजय वॉरियर होता है, अजय, वारियर होता है। यह अजय वारियर भारत की आर्मी और यूके की आर्मी के साथ युद्ध अभ्यास होता है। ठीक इसी तरीके से भारत की नेवी नौसेना और यूके की नौसेना कोंकण कहते हैं। क्या कहते हैं? कोंकण कहते हैं, कोंकण कहते हैं। इंद्रधनुष एयरफोर्स की बात करें तो इंडियन एयरफोर्स और यूके की एयरफोर्स, उनकी भाषा में रेनबो हो गया, हमारी भाषा में इंद्रधनुष हो गया। ठीक है, तो इस तरीके से ये याद कर लिया। अब जरा देखो यहाँ पे नेपाल और भारत के बीच में जो नेपाल की आर्मी है और भारत की आर्मी है, इन दोनों ने सूर्य किरण नाम का युद्धाभ्यास करते हैं हर साल। बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश के साथ अभी अभी जून में हुआ है, जून में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो संप्रीति एक्स के नाम से या संप्रीति, ये दसवां कह सकते हो, दसवां वर्जन था, तो संप्रीति एक्स के नाम से बांग्लादेश और आर्मी, इंडियन आर्मी के बीच में युद्धाभ्यास हुआ। इसी तरीके से नौसेना, भारत की नौसेना और बांग्लादेश की नौसेना बोंगो सागर होता है। कौन सा होता है? बोंगो सागर होता है बेटा, इनको याद कर लीजिएगा, छोटी छोटी चीजें। श्रीलंका की बात करें बेटा तो श्रीलंका की आर्मी और इंडियन आर्मी ये मित्र शक्ति करती है। क्या करती है? मित्र शक्ति करती है। और इंडियन आर्मी और श्रीलंका की जो नौसेना है स्लिनेक्स एक्सरसाइजेज होती है। ठीक इसी तरीके से थाईलैंड और इंडोनेशिया, यूएई, इन तीनों की बात करें तो थाईलैंड का मैत्री हो गया, इंडोनेशिया का गरुड़ शक्ति हो गया, कॉर्पोरेट हो गया, और यूएई का आपका डिजर्ट ईगल हो गया। मलेशिया का आप सभी लोगों ने देख ही लिया है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। बहुत सारी चीजें हैं, ये आप लोग को दे दी जाएगी पीडीएफ, थोड़ा सा याद करना पड़ेगा आप लोग को। ठीक है, चीजों को याद करना पड़ेगा, थोड़ी बहुत तो याद करनी पड़ेगी। आप लोग को लग रहा होगा कि सर कितना दिमाग पे प्रेशर दें, तो ये इंपॉर्टेंट है, अगर आएगा तो एक नंबर का तो आएगा ही आएगा। सिंगापुर के जैसे इसको भी बता ही देते हैं, ऑस्ट्रेलिया नौसेना और भारत की नौसेना अस इंडेक्स होता है। सिंगापुर की आर्मी और इंडियन की आर्मी कुरुक्षेत्र लड़ती है। नौसेना की बात करें तो सिम्बेक्स हो जाएगा। जीमैक्स किसके साथ होता है? जापान के साथ। और सिम्बेक्स किसके साथ होता है? सिंगापुर के साथ होता है। सेशल्स के साथ लामित्य हो जाएगा। ठीक है, मंगोलिया के साथ नोमैडिक एलिफेंट हो जाएगा। कजाकिस्तान के साथ प्रबल दोस्तिक हो जाएगा। उज्बेकिस्तान के साथ अगर देखें तो उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान के साथ आपका दस्तलिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दस्तलिक हो जाएगा, दस्तलिक हो जाएगा। ठीक है, ये एक्सरसाइज भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में होता है। ओमान की बात करें तो ओमान नसीम अल बहार और ईस्टर्न ब्रिज, ये एक्सरसाइजेज भारत और किसके बीच में होती है? भारत और ओमान के बीच में होती है। किर्गिस्तान के, किर्गिस्तान ये खंजर, मालदीव्स, मालदीव्स का याद कर लेना क्योंकि मालदीव्स का ये अभी होने वाला है और हुआ भी था एक्वेरिन। साउथ अफ्रीका, ब्राजील और भारत के बीच में एब समर होता है, एब समर। ठीक इसी तरीके से एशियान प्लस और इंडिया प्लस फोर्स 18 के नाम से एक्सरसाइजेज होती हैं। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखिएगा। इनमें से किस संगठन ने जम्मू कश्मीर ग्रामीण बैंक के साथ जम्मू कश्मीर और लद्दाख में 700 संयुक्त देता जीएलजी को वित्त पोषण करने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? अब जैसे जैसे चूंकि जम्मू कश्मीर का पूरा का पूरा कॉन्स्टिट्यूएंसी चेंज हुआ है आफ्टर रिमूवल ऑफ 370 आर्टिकल, 370 आर्टिकल के रिमूव होने के बाद जम्मू कश्मीर की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है थोड़ी सी बदली है। तो वहां पे सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप की बजाय जैसे अन्य भारत में अगर देखोगे तो जम्मू कश्मीर को भी उसी के हिस्से के तौर पर देखा जाता था, लेकिन कुछ संविधान के जो नियम है चेंजेस हुए हैं, तो वहां पे सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप जो इंडिविजुअल जाते थे, जैसे कि बीस मेंबर तक जा जा के लोगों को क्या करते थे, उत्प्रेरक करते थे, बातें करते थे और कहते थे कि आप बैंकिंग बैंक अपना ओपन खाता खोलो। तो इस तरीके से अगर देखें यहाँ पे जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप्स JLG जैसे SHG होता है, ठीक उसी तरीके से जॉइंट लायबिलिटी ग्रुप होता है जम्मू कश्मीर और लद्दाख में। ये ग्रामीण बैंक, जम्मू कश्मीर के ग्रामीण बैंक के साथ एक टाई अप किया गया है और यहाँ पे नाबार्ड यानी कि National Bank for Agriculture and Rural Development. Rohit कह रहे हैं कि सर ब्राइटनेस कम कर दीजिए। बेटा हम कैसे कम कर सकते हैं? यहाँ पे जो हमारे कह रहे हैं कि जो एडिटर साहब हैं कह रहे हैं कि कैमरा में खराबी है, बोर्ड में खराबी है, कैमरे में खराबी है। मैंने तो लाइट भी बंद कर दी, इसको भी बंद कर दें, इसको भी बंद कर दें, तुम लोग बोलोगे तो बंद कर देंगे, तुम लोग का कहना ज़्यादा मानते हैं हम। National Bank for Agriculture and Rural Development, इसकी स्थापना 1982 में हुई थी। ठीक है, FISB की तरफ से एक रिकमेंडेशन गया है, FISB की तरफ से एक रिकमेंडेशन गया है कि नाबार्ड के नए चेयरमैन के लिए, तो मोहम्मद मुस्तफ़ा इनका नाम आया है, मोहम्मद मुस्तफ़ा नाबार्ड के नए चेयरमैन का नाम रिकमेंडेड किया गया है FISB की तरफ से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व संस्कृत दिवस 2022 में दुनिया भर में कब मनाया गया है? When was World Sanskrit Day 2022 absorbed across the globe?
16 अगस्त, 13 अगस्त, 15 अगस्त, 12 अगस्त या 14 अगस्त। 15 अगस्त तो हमारे देश की आज़ादी का पिछहत्तरवां, छिहत्तरवां, 75 तो महोत्सव हो चुका है, लेकिन 76 तो ऑन द वे है, तो आप लोग कह सकते हो सेवेंटी फिफ्थ इंडिपेंडेंस अमृत महोत्सव कह सकते हो और छिहत्तरवां इंडिपेंडेंस डे कह सकते हो। 12 अगस्त की बात करें तो यहाँ पे 12 अगस्त में विश्व संस्कृत दिवस मनाया जाता है। विश्व भर में संस्कृत दिवस मनाने का प्रावधान किया गया, ठीक है। और 1969 में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा, यूएन के द्वारा इसको मान्यता मिली थी कि संस्कृत भी विश्व की सबसे प्राचीन भाषा के तौर पर मानी गई और सबसे संस्कृत संस्कृति से निकल कर आती है। और जो संस्कृत का जो, अ, बातें हैं या संस्कृत का अगर शब्द की बात करें, लैंग्वेजेस की बात करें, तो विश्व संस्कृत दिवस 12 अगस्त को मनाने का प्रावधान किया गया है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। नेक्स्ट है, who is the current union minister of health and family welfare. केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री कौन है? अब ये क्वेश्चन भैया बहुत सरल आ गया, कम से कम 7-8 बच्चे जो भी देख रहे हो, कम से कम सभी के सभी बच्चे आंसर बताइएगा, स्वास्थ्य कल्याण मंत्री कौन है? हमारे देश के स्वास्थ्य कल्याण मंत्री कौन है? चलिए आंसर बताइएगा, स्वास्थ्य कल्याण मंत्री हमारे देश के कौन हैं? स्वास्थ्य कल्याण मंत्री अश्विनी वैष्णव, इनके पास रेल मंत्रालय है? बोलो हाँ, रेल मंत्रालय है ना भाई, रेल मंत्रालय। राजकुमार सिंह, भूपेंद्र यादव, अनुराग सिंह ठाकुर, खेल मंत्रालय है। ऐसे ही किया करो ना, खेल मंत्रालय, खेल मंत्रालय। चलो दो चीजें अब हटा दी, अब आपके पास तीन ऑप्शन है, मनसुख, राजकुमार और भूपेंद्र यादव। तीन ऑप्शन है, पांच में से तीन ऑप्शन है। मनसुख मांडवीय जी, चलो बहुत बढ़िया, मनसुख मांडवीय जी। हमारे देश की जो माइनॉरिटी मिनिस्टर है वो कौन है? माइनॉरिटी मिनिस्टर स्मृति ईरानी है। कौन है? स्मृति ईरानी। अब्बास नकवी जी को हटा दिया गया, स्मृति ईरानी। अब्बास नकवी जी को जो माइनॉरिटी मिनिस्टर्स माइनॉरिटी मंत्रालय से हटा के स्मृति ईरानी जी को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्काडी डार्कोविच, अर्काडी, अर्काडी दार्कोविच, दार्कोविच, ठीक है। ये जो है प्रेसिडेंट है किसके? इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के प्रेसिडेंट है। और ये किस देश के हैं, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ये किस देश के हैं बेटा? रशिया के हैं। अब ये कहा गया है कि जो डिप्टी प्रेसिडेंट बनाए गए हैं उनका क्या नाम है? डिप्टी प्रेसिडेंट का जो नाम है, जो कि इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के जो बनाए गए हैं उनका क्या नाम है? तो विश्वनाथ आनंद जी जो कि बनाए गए हैं डिप्टी प्रेसिडेंट ऑफ फाइड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा देखिएगा, किस देश ने भारत के साथ हिमाचल प्रदेश की बकलों में, क्या बकलों में पूर्व पूर्व व्रज प्रहार 2022 के तेरहवें संस्करण की शुरुआत की है? ये पूर्व नहीं होगा, ये एक्सरसाइज होगा या युद्ध अभ्यास कह सकता हूं। तो वज्र प्रहार 2022 के जो तेरहवें संस्करण की शुरुआत हुई है, और ये जो बकलो, ठीक है, बकलो में हुआ है, बकलो यानी कि हिमाचल प्रदेश में ये एक्सरसाइज भारत के साथ किस देश ने की है? फटाफट से कमेंट कीजिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी आंसर दीजिएगा। हाँ जी, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर बांग्लादेश। बांग्लादेश की मैं बात अभी अभी मैंने बताया बेटा, जैसे कि बोंगो सागर हो गया, हाल ही में हुआ है, तो बोंगो सागर और साथ साथ में संप्रीति हुआ है हाल ही में, संप्रीति एक्स, ठीक। यूनाइटेड स्टेट्स हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? यूनाइटेड स्टेट्स हो जाएगा, ठीक है, वज्र प्रहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनील छेत्री को 2021-22 के लिए अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के लिए नॉमिनेशन दिया गया है। यहां पे पुरुष फुटबॉल को पहली बार नॉमिनेट किया गया था, जो कि सॉरी ये किस जो इनको नॉमिनेशन किया गया है वो कितनी बार इनको ये अवार्ड दिया गया है। अब क्वेश्चन कहा गया है कि पहली बार ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने महिलाओं को भी फुटबॉल टीम में यानी कि फुटबॉल ऑफ द ईयर कहा गया, तो ये कौन सी खिलाड़ी हैं? तो अगर देखा जाए यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी या जल्दी आंसर बताइएगा। इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, है ना। अठारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखो भाई थोड़ा सा ब्राइटनेस कम है, ब्राइटनेस देख लो। यहां पे, यहां पे एक और नई चीज आ गई है, लाइसेंस मांग रहा है। तो यहाँ पे सातवीं जो है, सातवीं बार अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ को सुनील छेत्री को नॉमिनेट किया गया है। मनीषा कल्याण जो है इस बार महिला फुटबॉल ऑफ द ईयर का खिताब इनको मिला गया है, ठीक है। जरा और भी लोगों को मिला गया है। ये क्या है कि all India football federation women's का जो emerging football of the year है वो किसको मिला है? मार्टिना थोकचोम को मिला है। किसको मिला है? मार्टिना थोकचोम को मिला है। मार्टिना थोकचोम को मिला है, थोकचोम।
थोकचोम को मिला है। 2021-2022 की ऑल इंडिया फेडरेशन फुटबॉल की जो मेंस में पुरुष वर्ग में emerging footballer of the year Vikram Pratap को मिला है। किसको मिला है? विक्रम प्रताप को मिला है। ठीक है, जरा तीसरी बार देखें, 2021-2022 के all India federation best referee of the year Crystal John को मिला है। किसको मिला है? क्रिस्टल जॉन को मिला है। ठीक इसी तरीके से ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के लिए असिस्टेंट रेफरी का जो अवार्ड मिला है उज्जवल हल्दर को मिला है। किसको मिला है? उज्जवल हल्दर को मिला है। चलिए देखिएगा, व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन अनेक्टेड, अनेक्टेड की बात आ रही है बेटा, तो अनेक्टेड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जरा जल्दी जल्दी कमेंट कीजिएगा। अनेक्टेड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेडक्वार्टर अनेक्टेड का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जल्दी जल्दी कमेंट कीजिएगा। और इसकी जो पहली महिला अध्यक्ष हैं जिनका नाम है Rebecca, Rebecca Grynspan, Rebecca Grynspan, Grynspan, ठीक है। तो अब यहां पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, अनेक्टेड के अनुसार 2021 में भारतीय आबादी के पास डिजिटल मुद्रा इतनी थी, कितने परसेंट थी और भारत के पास कितनी थी? भारत जो है, भारत किस नंबर पर आता है डिजिटल मुद्रा या डिजिटल करेंसी के मामले में? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखो यहां पे क्वेश्चन पूछ लिया गया, अब आप लोग को आंसर देना है। यहां पे अगर देखा जाए अनेक्टेड की बात करते हैं, अनेक्टेड की बात करते हैं, अनेक्टेड का हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है या जिनेवा में है? जल्दी जल्दी बताओ सभी लोग बताओ, न्यूयॉर्क या नैरोबी या नैरोबी या जिनेवा या फिर वॉशिंगटन डीसी। सभी लोग फटाफट से कमेंट कीजिएगा। देखिए कितने बच्चों को कल वाला क्लास याद है, कल वाली क्लास में ही कराया गया था। अगर ये भी नहीं याद कर पाए, कल की चीज भी याद नहीं कर पाओगे तो हम कैसे हम आप लोगों को मोटिवेट करेंगे? हम खुद डिमोटिवेट हो जाएंगे जब आपको कल वाली चीज याद नहीं होगी। तो 7.3% यहाँ पे 7.3% लोगों के पास मुद्रा थी, यानी कि डिजिटल क्रिप्टो करेंसी की बात की जा रही, ठीक है। तो अगर 100 करोड़ की आबादी है तो 100 करोड़ की आबादी में 7 करोड़ 30 लाख लोगों के पास लगभग लगभग crypto currency, digital currency use की गई है। और इस तरीके से भारत 7वें नंबर पर आता है जो कि क्रिप्टो करेंसी या फिर डिजिटल मुद्रा को उपयोग में लाया जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? 7.3 हो जाएगा। हाल ही में भारत के जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, उनके द्वारा 49वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who was recently appointed as the 49th Chief Justice of India by the President of India Draupadi Murmu. ठीक है, चलिए आंसर बताइएगा। अभी अभी हाल फिलहाल में 49वें मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की गई है।
ये किसकी जगह आएंगे ये भी बताना है आप लोगों को, और ये कौन आए हैं ये भी बताना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो नॉमिनेशन दी गई है, संजय किशन कौशल, हेमंत गुप्ता, इंदिरा बनर्जी, उदय उमेश ललित या धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। आंसर बताइएगा। Very good, U U Lalit, ये बढ़िया है, तुमने तो एकदम उल्लू बना दिया इनको। अगर हम लोग इनको देखा जाए, अगर यू यू एल, ठीक है, अगर इसको देखा जाए तो यू एल यू उल्लू बन गए, तो उदय उमेश ललित, इस क्वेश्चन का आंसर यू यू ललित, ठीक है, यू यू ललित। अब जरा देखिएगा ध्यान से, इसकी जो है यू यू ललित जो है एक सीजेआई यानी कि मुख्य न्यायाधीश के तौर पर लाए गए हैं। इसके लिए जो न्यायाधीश के लिए जो आर्टिकल बना है, आर्टिकल संविधान 124 के अंतर्गत डिफाइन किया गया है। हमारे देश का जो संविधान है उसमें जो कि न्यायाधीश को नियुक्ति दी जाएगी, तो आर्टिकल 124 के तहत नियुक्ति दी जाएगी, ठीक। अब ये बात करते हैं, इन्होंने जो इनको शपथ ग्रहण कराया गया, वो शपथ ग्रहण कौन कराया, वो शपथ ग्रहण कौन कराएगा? उनका शपथ ग्रहण जो मुर्मू जी हैं, ठीक है, जो राष्ट्रपति हमारे देश की, उन्होंने। अब इनका जो जो शपथ समारोह होगा 27 अगस्त को होगा, 27 अगस्त 2022 को होगा। और ये किसकी जगह पे आएंगे? एन वी रमन की जगह पे आएंगे, एन वी रमन की जगह पे 26 अगस्त को आएंगे। यू यू जो ललित हैं, इनका बहुत ही कम टेन्योर है, ठीक है, इनका बहुत ही कम समय अंतराल है, तब तक तुम लोग का सिलेक्शन हो जाएगा, मतलब एग्जाम भी हो जाएगा, सिलेक्शन भी हो जाएगा, तब तक के लिए आप लोग याद कर सकते हो। इनका जो समय अंतराल होगा वो तीन महीने का होगा, मात्र तीन महीने का, ठीक है। ये 8 नवंबर 2022 से इनकी जो चार्जिंग होल्डिंग शुरू हो जाएगी, ठीक है, 8 नवंबर 2022 के यानी कि तीन महीने बाद इनकी चार्जिंग शुरू हो जाएगी। अब क्वेश्चन कहा जा रहा है कि जो जस्टिस उदय उमेश ललित है वो सेकंड सीजेआई हैं, यानी कि पूरे अब तक में दूसरे जो न्यायाधीश हैं जिनको बार से सीधे के सीधे सीधे बार से उनकी नियुक्ति हुई है। बार एसोसिएशन होता है ना, तुम लोग दूसरा वाला बार मत समझ लेना, चीयर्स बार या वो वाला बार मत समझ लेना, ठीक है। तो बार एसोसिएशन होता है जिसमें कि वकील और जजों की चुनाव के जरिए भेजा जाता है। तो सन 1971 जस्टिस सार्व मित्रा ने इनको एक बार भेजा गया था, ये पहले थे, और दूसरे यू यू ललित जो कि दूसरे हैं, ठीक है। हाँ, पचासवें के कौन बनेंगे? चंद्रचूड़ बनेंगे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। पचासवें जो बनेंगे वो चंद्रचूड़ बनेंगे। तो आज का सेशन हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं, टाइम भी ओवर हो चुका है। I hope आज का सेशन आप सभी लोग को अच्छा लगा होगा। सेशन को एक बार लाइक मार दिया करो बच्ची, सेशन को एक बार लाइक कर देना, सेशन को एक बार शेयर जरूर कर देना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन चल रहा है, जो भी static gk के क्लासेस चल रही है आप लोग के डिमांड पे ही चल रही है, नहीं तो।
यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बैंकिंग और फाइनेंशियल अवेयरनेस, कुछ प्लेटफॉर्म पे सिर्फ और सिर्फ नाम की क्लासेस चल रही हैं, और ये आप लोग दिल से जानते हो, आप लोग दिल से हाथ रख के देखना कि सिर्फ नाम की क्लासेस चल रही हैं। वहां पे वो क्या कर रहे हैं कि वो सिर्फ और सिर्फ एक सुबह का इवेंट करवा दिए, एक शाम का इवेंट करवा दिए, जबकि हमारे यहाँ दो दो फैकल्टी, दोनों ही फैकल्टी मिलके मेंस की जीए के लिए आप सभी लोग के लिए सारी मेहनत कर रही है। मतलब आपको ऐसे नहीं तो वैसे समझिए, वैसे नहीं तो ऐसे समझिए, सारी चीजें आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट इतने बेस्ट कंटेंट दिए जा रहे हैं, और आप सभी लोग अगर इसके बाद भी फायदा नहीं उठाएंगे तो फिर कैसे चलेगा काम, है ना। तो चलो आज का सेशन फिर हम लोग यहीं पे क्लास खत्म करते हैं, और फिर शाम की क्लासेस यानी कि आठ बजे की क्लासेस बैंकिंग फाइनेंशियल अवेयरनेस में मिलते हैं। अगर चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।